Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी लोगों के लिए afgani aalu kadhai की recipe शेयर करने जा रही हूँ। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, आप लास्ट तक बने रहिएगा, प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर वॉच करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त, आप इसके दीवाने हो जाओगे। तो चलिए फिर फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाना बहुत आसान है, फटाफट से बनकर तैयार भी हो जाती है। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू भी करते हैं। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ में आलू लिए हैं, इनको अच्छे से साफ़ कर लिया है, ये देख सकते हैं। और यहाँ पर कुल मैंने सात आलू लिए हैं और दो मैंने वहाँ पर बड़े बड़े साइज़ के टमाटर थे तो मैंने दो ही लिए। अगर आप मीडियम साइज़ के टमाटर लें तो तीन से चार टमाटर आप ले सकते हैं, ठीक है। अब चलिए हम आलू को फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में हमने सरसों का तेल डाला है, ये सब्ज़ी सरसों के तेल में बनाइएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो सबसे पहले हम आलू को फ्राई करना है, तो फ्राई करने से पहले आपको फोक से इसमें छेद ज़रूर कर लीजिए, ये देखिए, ताकि मसाला अंदर अच्छे से जा सके। तो हम सभी आलूओं में अच्छे से छेद कर लेते हैं, ये देखिए इस तरह से। और अब हमें इसे फ्राई करना है, तो गैस की फ्लेम को आप मीडियम करते हुए चार से पाँच मिनट तक इसको अलट पलट के अच्छा कलर लाने तक आप इसको फ्राई कर लीजिए। तो देख सकते हैं आलू फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। टमाटर को हमने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है, ये देख सकते हैं। आप बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं, पर कद्दूकस करके डालेंगे तो ये फटाफट से गल जाएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिए और नमक को मिला देंगे टमाटर में अच्छे से। इसके बाद हम इसको एक मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि जो टमाटर मैंने डाला अच्छे से पक जाए और गल जाएगा फटाफट से, ये देखिए। और यहाँ पर ये देख सकते हैं टमाटर कितना बढ़िया गल चुका है और बहुत ही अच्छा कलर भी आ चुका है, ये देख सकते हैं आप। तो टमाटर अच्छे से गल चुका है, ये देखिए। और अब हम डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। ये देखिए लहसुन डाल दिया मैंने और अब हम अदरक का पेस्ट भी डाल देते हैं और इसको एक मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए मैंने बीच में डाल दिया ताकि जल्दी से पक जाएगा। तो चलिए इसको पका लेते हैं एक मिनट के लिए। और ये देखिए दो हमने हरी मिर्च डाल दी है बारीक कटी हुई। तो यहाँ पर ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर भी आ रहा है। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करने जा रहे हैं। देखिए लाल मिर्च का पाउडर है आधा चम्मच और एक चौथाई चम्मच यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर है और आधा ही चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है, भुना हुआ जीरा है उसका पाउडर लिया है। तो इसको हम मिला देंगे मसाले में अच्छी तरह से और दो मिनट के लिए इसको मसालों को भी हम पका लेते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं मसाला हमने बहुत ही अच्छे से पका लिया था और अब हमने इसमें आधा कप के करीब पानी डाल दिया है।
तो अब इसमें हम दही डालेंगे तो लेकिन दही डालने से पहले आप पानी ज़रूर ऐड करिए। तो पानी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि अब मैं इसमें दही ऐड करने जा रही हूँ। दही में यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप, ठीक है। तो दही को रूम टेम्परेचर पर ही डालें, बिल्कुल ठंडा ठंडा दही नहीं डालना है क्योंकि सब्ज़ी हमारी बिल्कुल गर्म हो चुकी है और हम ठंडा अगर दही डाल देंगे तो दही फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फिर आप बोलोगे कि कैसी रेसिपी बता दी, यहाँ पर तो दही फट गया है ना। तो आप जो मैं बता रही हूँ उसको फॉलो करिएगा। गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल सिम कर दीजिए और इसके बाद इसमें दही डालिएगा। जब दही डालिएगा तो लगातार इसको आप चलाते रहिए ना, ठीक है। तो बिल्कुल भी दही नहीं फटेगा और ना ही दाने इसमें पड़ेंगे। ये देखिए बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर आया है और इसको दो मिनट से तीन मिनट तक आप अच्छे से इसको पका लीजिए। तो यहाँ पर सब्ज़ी भी अच्छे से पक चुकी थी, ये देखिए। और अब हम इसमें डाल रहे हैं दूध की मलाई, ठीक है। दूध की मलाई की जगह आप क्रीम भी डाल सकते हैं, पर होता क्या है क्रीम हर समय हमारी फ्रिज में नहीं अवेलेबल होता है, तो आप दूध की मलाई को डाल सकते हैं। इस तरह से दो चम्मच दूध की मलाई लीजिए, उसको अच्छे से फेंट लीजिए और बस ऊपर से इसको डाल दीजिए। और यहाँ पर देखिए सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। और एक चम्मच यहाँ पर मैंने देसी घी भी ऐड किया था, तो देसी घी ज़रूर ऐड करिएगा, उससे बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बस इसको फटाफट से सर्व कर दीजिए। इसको पराठे, नान, पूड़ी किसी के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी सर्व करिए। ये बहुत ही ज़बरदस्त बने और जिसको आप खिलाएंगी ना वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेगा। तो फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, नहीं भी अच्छी लगी हो तो भी कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे एक फिर से नई रेसिपी के साथ फ्रेंड्स। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय। और हाँ, मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दिया करिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छे अच्छे वीडियोस लाने के लिए। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और अगर अच्छा नहीं लगा है तो फिर डिसलाइक भी कर सकते हो आप। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए friends thank you, bye bye.